Welcome to my channel Rits Dhawan vlog. So guys आज की जो वीडियो होने वाली है बहुत ही अलग होने वाली है, बहुत मतलब कुछ आज का व्लॉग नहीं होने वाला है, बस एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को शेयर करनी है। आज के टाइम में क्या चल रहा है आप लोगों को पता ही है, Pranks के नाम पर जो धब्बा चल रहा है ना इस दुनिया में, बहुत ही बुरा हो रहा है यार। हम लोगों को भी गालियाँ पड़ रही है उन लोगों के चक्कर में जो बहुत ही गंदे वाहियात Prank बना रहे हैं। तो प्लीज़ यार हाथ जोड़ के, ये लो हाथ जोड़ लिए, कहते हो तो जहाँ पे भी हो पैर पकड़ के विनती कर लेते हैं, ऐसे घटिया अश्लील Pranks बनाना बंद करो यार। अब तो हर जगह Pranks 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 यार। एक बार आप लोग ना यूट्यूब पे जाओ और सर्च कर, करके देखो कि Pranks डालोगे ना तो Pranks के नाम पे क्या आपको दिखने, क्या लिस्ट मिलेगी आपको देखने को यार। ये सब अश्लीलता, ये सब चीज़ें करना बंद करो। इसके चक्कर में यार हम नॉर्मल लोग भी बर्बाद हो रहे हैं, बिल्कुल बर्बाद जिसको बोलते हैं। हम लोगों की इमेज इतनी खराब हो चुकी है कि कोई भी यार Pranks वालों को बोलते हैं ना कि Pranks बनाते हैं, अरे चल हट, Pranks बनाते हैं चल हट यार। तो हमारी इज्जत बहुत ज़्यादा गिर रही है कुछ ऐसे लोगों के चक्कर में जो Pranks के नाम पे पूरी इंडस्ट्री को ही जिन्होंने बदनाम करके रखा है। तो प्लीज़ यार एक तो ये चीज़ें करना बंद करो। आप लोगों के चक्कर में हमारी बहुत ही ज़्यादा बेइज्जती हो रही है। हम लोगों हम लोगों को बताने में शर्मा रहे हैं कि यार हम Pranks करते हैं, समझ रहे हो आप, हमें अपने काम से शर्म आने लगी है, जबकि कुछ लोगों की वजह से हम लोगों को ये बता, हम हमारी कैटेगरी बताने में हमें लोगों को शर्म आ रही है। प्लीज़ ये चीज़ें करना बंद करो। सीरियसली मेरा इतना दिमाग खराब हुआ। अभी मैंने जस्ट यूट्यूब पर सर्च किया pranks, best pranks, best pranks में टॉप Pranks में आपको अश्लीलता अश्लीलता की सारी हदें दिख जाएगी यार। बस बस कर दो यार, बहुत ही ज़्यादा हो गया। हर एक बंदा Prank वालों को रोस्ट कर रहा है, किस लिए कर रहा है आपको पता ही है, क्योंकि Pranks में अश्लीलता की सारी हदें पार हो चुकी है, गंद पे गंद, बिल्कुल वल्गर वीडियोस हो रही है, बिल्कुल वल्गर यार। ये चीज़ें बंद करो, एक नॉर्मल कंटेंट बनाओ जो आप फैमिली के साथ बैठ के देख सकते हो। आप लोगों ने मेरे कंटेंट्स भी देखे हैं, बाकी अच्छे यूट्यूबर्स भी है, अच्छे लोग भी है जो Pranks करते हैं, पर कुछ ऐसे लोगों ने इतनी मतलब नंगापंती की यार ऐसी हदें पार कर रखी है। मेरे तो दिमाग मतलब मेरा तो पानी सर से ऊपर हो गया। ये चीज़ें करना बंद कर दो। इतना इतनी ज़्यादा किलसन हो रही है ना अभी के टाइम पे। ये मैं वीडियो सीरियसली बहुत दिनों से सोच रही थी कि मैं आप लोगों के आगे लाऊं कि यार प्लीज़ सबको ये वीडियो ना शेयर करो यार। बहुत ज़्यादा Pranks के नाम पे ना बहुत ही हमें शर्म आ रही है यार लोगों को बताने में कि हम प्रैंकस्टर है, हम Pranks करते हैं। सिर्फ कुछ घटिया लोगों की वजह से जो मुझे अभी यहाँ पे देख रहे हैं, जो Pranks के नाम पे बिल्कुल जिन्होंने बिल्कुल वल्गैरिटी मचा रखी है यार। जीने दो हमें इस दुनिया में, ठीक है। फेक स्क्रिप्टेड भी कहते रहते हो यार, क्या फेक स्क्रिप्टेड यार, क्या फेक स्क्रिप्टेड। चलो ठीक है फेक स्क्रिप्टेड जो बहुत लोग बनाते होंगे, भाड़ में जाए वो लोग यार, लेकिन ये वल्गैरिटी तो खत्म करो इस दुनिया से यार। छोटे छोटे बच्चे होते हैं यार फैमिली में यार, वो लोग वीडियो, हम मैं भी एक अच्छी फैमिली से हूँ यार, बाकी आप लोग कितने लोग देख रहे हो वो भी बहुत अच्छी फैमिली से हो गए। अपने घर पे बच्चे कितने ज़्यादा कितने ज़्यादा यार इस चीज़ को लेके डीमोटिवेट हो रहे हैं, कितने ज़्यादा लोग कहते हैं ना यार कि मतलब बिगड़ रहे हैं बहुत ज़्यादा बच्चे, छोटे छोटे बच्चे बिगड़ रहे हैं।
छोटे छोटे बच्चे हमको फॉलो कर रहे हैं।
छोटी छोटी उम्र में बच्चों के दिमाग में क्या बसूड़ियाँ जा रही है, क्या वल्गैरिटी मचा रखी है तुम लोगों ने इतनी घटिया कि मेरा इंस्टाग्राम पे स्टोरी डालने का मन ही नहीं किया। मेरा मन करा यार ये वीडियो मैं यूट्यूब पे डालूंगी यार। प्लीज़ ये चीज़ें करना बंद करो।
यार हमें ना बहुत ही ज़्यादा सीरियसली बता रही हूँ, शर्म आ रही है बताने में कि हम लोग Pranks करते हैं।
शेयर करो इस वीडियो को।
अगर हम किसी को बोले कि आज के टाइम में Pranks करते हैं तो हाँ यार ये भी वल्गर कंटेंट्स ही करते होगे। उनकी मेंटेलिटी ऐसी सेट कर दिया तुम लोगों ने इतने गंदे Pranks करके। स्टॉप दिस यार, बहुत इरिटेशन होने लगी है। हम सर्च करते हैं यूट्यूब पे तो अश्लीलता नहीं मिलती है। और कहाँ है यार Prank, कहाँ है? क्यों ना बनाए फिर रोज तुम लोगों पे, क्यों? प्लीज़ ये चीज़ें करना बंद करो। प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। कुछ नहीं चाहिए मुझे, शेयर करो। जितने अच्छे लोग भी देख रहे हैं, जितने बुरे लोग भी देख रहे हैं, जो गंदे Pranks करते हैं उनके चक्कर में हम लोग बदनाम हो रहे हैं। वरना यार हम लोगों को ये काम करना छोड़ना पड़ेगा। हम अपनी कैटेगरी अलग चूज कर लेते हैं, यही कर लेते हैं, क्योंकि तुम लोगों ने तो अश्लीलता की हदें पार कर दिया है। अब हम कुछ भी बनाएंगे तो लोग हमें उसी उसी नज़र से देखेंगे ना कि हाँ Prank है मतलब वल्गर है। बंद करो यार ये सब चीज़ें। स्टॉप इरिटेटिंग यार, बहुत ज़्यादा मतलब दिमाग खराब हो चुका है। स्टॉप कर दो ये सब चीज़ें, अच्छे कंटेंट बनाओ। और नहीं बना सकते यूट्यूब छोड़ दो यार, छोड़ दो ना। सबको बिगाड़ रहे हो तुम लोग साथ में। मेरे घर पे इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, उनको ऐसा लग रहा है कि कई हमारी लड़की ना कहते हैं ना कि Pranks में है तो हमारी लड़की भी ना कुछ गलत कंटेंट ना बनाने लग जाए यार। तुमने सबके घरों की सोच ही ऐसी कर दिया, इतने घटिया वाहियात Prank बना के। चीप चीपनेस की पूरी हदें पार कर चुके हो तुम लोग। बस करो यार, हो गए तुम्हारे कंटेंट्स, हो गए। नॉर्मल कंटेंट बनाओ, नहीं बना सकते तो बंद कर दो Pranks बनाना, कोई दिक्कत नहीं है। कुछ और कुछ और कर लो ना, गंदगी बनानी ज़रूरी है तुम लोगों को। प्लीज़ गाइज वीडियो को शेयर करना, अगर मेरी बात से सहमत हो तो कमेंट करके बता देना। हाँ प्लीज़ शेयर करना वीडियो को, लाइक करना, सब्सक्राइब करना। बाकी कुछ नहीं बोलना है मेरे पास, कुछ बोलने को ही नहीं है, छोड़ यार।